क्या हुआ जब 26 साल बाद एक गर्बवती महिला को याद आया अपना पुनर जनम और पिछले जनम की जो उसने सच्चाई बताई वो जानकर आपके भी रोंगते खड़े हो जाएंगे इस घटना की शिरुवात करने से पहले सभी लोग श्रद्धा से कॉमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरू लिखे साथ ही हमारे चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए बात है राजस्थान के उदैपूर की माधूरी नामक एक लड़की का राजपूत घराने में विवाह हुआ और 26 वर्ष की उम्र में वह गर्ब वती हुई उसके पती और ससुराल वालों ने उसका बड़ा ख्याल रखा देखते देखते नोमहा बिद गए और समय आज चुका था माधूरी के डिलेवरी का उसने एक बहुत ही सुंदर कन्या को जन्म दिया ससुराल वाले और उसका पती बहुत खुश थे उनका कहना था कि घर में लक्ष्मी का आगमन हुआ है उस समय माधूरी बेहोश थी और जब थोड़ी देर बाद उसे होश आया तो वो माधूरी नहीं बलकि कवीता बन कर जागी उसका यह कहना था कि मेरे बच्चे को मत मारो मेरे बच्चे को मत मारो परंतु उसके सिसुराल वाले और उसके पति उसे ये एहसास दिला रहे थे कि तुमारा बच्चा सही सलामत है और ये रहा परंतु उसने उस बच्चे को स्विकारने से ही मना कर दिया क्योंकि वो उस समय माधूरे नहीं कविता बन चुकी थी और कविता की पीछे का क्या रहसे था जब उसके सुसुराल वालों ने जानने की कोशिश करी तो उसने बताया कि मेरा नाम कविता है और मैं राजस्थान के अलवर में रहती हूँ हमारे पूरे गाओं में बेटियों को लेकर बड़ी नफरत फैली हुई है सभी चाहते हैं कि उनके घर बेटे का ही जन्म हो बेटी का नहीं और किसी तरह अगर उन्हें पता चल जाए कि गर्ब में बेटी पल रही है तो फिर वो उसकी बुरून हत्या करवा देते हैं सेटिंग बिठा कर मेरे ससराल वालों ने ये जान लिया कि मेरे गर्म में तो लड़की पल रही है और उन्होंने भुरून हत्या करने का फैसला लिया मैं मानने को तेयार नहीं हुई परन्तु उन लोगों ने मेरे साथ जबर्दस्ती करी और मुझे खीच करके हॉस्पिटल ले आए परन्तु मेरा दुरभागी रहा और उस अबोशन के दोरान मेरी भी मृत्ती हो गई परन्तु आज मुझे अपना पिछला जन्म याद आ गया है और अब मैं किसी भी हालात में अपने ससुराल वालों को सजा दिलवाक कर रहूंगी अब अचानक से इतनी गंभीर बातों को सुनकर माधूरी के ससुराल वाले भी सोचने पर मजबूर हो गए उन्होंने सोचा कि अब तो राजस्थान के अलवर जाना ही पड़ेगा उसके बाद वो माधूरी को ले करके राजस्थान के अलवर पहुचे वहा किसी ने भी उसको एक भी एडरेस नहीं बताया था परन्तु वो बिल्कुल सही पते पर उसके घर अपने आप ही पोच गई मानो ये कोई चमतकार था जब वो वहाँ पहुची तो उसके पती ने दूसरी शादी कर ली थी जब माधूरी के ससुराल वालों ने उससे कुछ बात उगलवाने की कोशिश करी तो उसने उन्हें भी कुछ नहीं बताया और उन्हें घर से भगा दिया अब माधूरी के साथ उसके ससुराल वाले पुलिस टेशन पहुचे और पुलिस वालों को ये सारे घड़ना करम के बारे में बताया है एक पुलिस वाला बहुत अच्छा था उसना उनकी मदद भी करी परंतु बदले में ये कहा कि पुनर जर्म की इस तरह की बातों को कोट यकिन नहीं करेगा इसलिए हमारे पास इसके खिलाफ कुछ सबूत होना चाहिए उसी के बलबूते पर हम इसे गिरफतार कर सकते हैं और बहुत सोचने के बाद माधूरी के रूप में कविता को वो अस्पताल और वो डॉक्टर याद आया जिसने उसका अबोशन किया था उसका चेहरा उसे याद रहे गया था और उसी के बलबूते पर पुलिस वालों न उस डॉक्टर को उठा लिया जब उससे ठोस पुछ थाच की गई तब उसने ये बात कबूली कि जी हाँ मैं बहुत सालों से इस गाउ में भुरून हत्या करता आ रहा हूँ और उस समय कविता के पती ने भी उसकी पत्नी का अबोशन करने के लिए मुझे ही कहा था परंतूस अबोशन के दोरान उसकी पत्नी की मृत्ती हो गई थी डॉक्टर के इस कथन के बात वो बात भी सत्य साबित हुई जो माधूरी अपने मुझे कह रही थी वो पुनरजनम वायकई में सत्य था और डॉक्टर की गवाही पर कविता के पती को उसकी हत्या और ब्रून हत्या के मामले में किरफतार कर लिया गया और माधूरी को मनोचिकिस्सक के पास ले जाया गया जहा धीरे धीरे वो पुनह माधूरी बनने लगी और आज पुनह उसका कुशल संसार है और वो अपने परिवार में बहुत खुश है परन्तु कवीता के हत्यारों को भी सजा मिल गई ये तो महादेव का ही नियाए है तो दोस्तो पुनर जनम और इस घटना को लेकर आपके क्या विचार है निचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा महादेव के सच्चे बक्त कॉमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखे भिना मच जाईएगा विडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे बेल आइकन को प्रेस करे अभी के लिए आप सभी को हर हर महादेव